हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ आप सभी का स्वागत करती हूँ UP Exams Wallah यूट्यूब चैनल पर और उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है करंट बेस्ड टॉपिक। हमारा क्या है, Delhi Ncr की तर्ज पर होगा UP SCR का गठन। Delhi Ncr के बारे में आप सबने सुना होगा, नेशनल कैपिटल रीजन। इसमें हरियाणा के कुछ जिले हैं, राजस्थान के कुछ जिले हैं और UP के कुछ जिले हैं। लेकिन अगर हम बात करेंगे कि भाई UP SCR का कॉन्सेप्ट जो है वो क्यों आया और कब आया, बात है 2022 की। 2022 से ये जो विधेयक है वो चर्चा का विषय बना हुआ है। कल यानी कि सोमवार को ये पारित हो गया विधानसभा से और अब ये लागू हो गया, यानी कि इस पर काम जो है वो शुरू हो गया है। आ, लखनऊ में बढ़ती हुई आबादी को ध्यान में रखते हुए और प्लस उस पर काबू पाने के लिए इसका गठन किया गया है। और इसके साथ यानी कि लखनऊ के साथ में, मतलब कि लखनऊ के आसपास वाले जो छह जिले हैं, 360 डिग्री उनका विकास करना इसका मेन एम हो जाएगा। सबसे पहले तो जब हम एनसीआर की बात करते हैं तो एनसीआर में दिल्ली UP के टोटल आठ जिले आपको देखने को मिलते हैं। जैसे शामली हो गया, मुजफ्फरनगर हो गया, बागपत है, मेरठ है, गाजियाबाद है, हापुड़ है, बुलंदशहर है और गौतम बुद्ध नगर है। ये सब के सब आपको Delhi Ncr में देखने के लिए मिलेंगे। बाकी एनसीआर की तर्ज पर UP में होगा SCR. Uttar Pradesh सरकार ने लखनऊ और उसके आसपास के पाँच जिलों को शामिल करते हुए राज्य राजधानी क्षेत्र के गठन की घोषणा की है। यह विकास दिल्ली के आसपास राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के समान है और इसका उद्देश्य बढ़ती आबादी और बुनियादी ढांचे की मांग को पूरा करना है। अब हम एक बार इन जिलों के बारे में देख लेते हैं। जैसे एनसीआर में लखनऊ, हरदोई, सीतापुर, उन्नाव, रायबरेली और बाराबंकी को शामिल किया गया है और मेनली इनका जो हेडक्वार्टर होगा वो होगा लखनऊ में। इन जिलों की अगर हम बात करें कि कितनी भूमि को शामिल किया जाएगा तो सत्ताईस हजार आठ सौ छियासी वर्ग किलोमीटर भूमि को SCR में शामिल किया गया है। अगर आप देखना चाहोगे तो हरदोई है, सीतापुर है, बाराबंकी है, लखनऊ है, रायबरेली है, उन्नाव है। अब थोड़ी बहुत बातें हमारे लिए ये भी मायने रखती है कि भाई हमारी आठ राज्यों के साथ जो है वो सीमा टच होती है UP की, नेपाल के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री UP टच करता है और एक दिल्ली के साथ, यानी यूनियन टेरिटरी एक है, आठ राज्य है और इंटरनेशनल बाउंड्री एक के साथ। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि UP किस किस के साथ अपनी सीमा साझा करता है। नेपाल आपको यहीं पर दिख रहा होगा, उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, हरियाणा हो गया और ये आपको दिख रहा होगा देश की राजधानी दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। यानी कि अगर हम बात करें आठ राज्य है, एक यूनियन टेरिटरी है और एक क्या हो जाएगा तो एक हो जाएगा बेटा देश। अब आप सबको मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि UP में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है।